इस question में आपको कहा गया है कि anti-derivative निकालिए sign 2x का तो anti-derivative का मतलब क्या होता है? anti-derivative का मतलब ही क्या होता है आपका? integration होता है मतलब आपको integration करना है sign 2x का लेकिन आप तो beginning level पे हैं आप सीखना start करना है इस question से इसलिए ये question दिया गया है by inspection of the by method of inspection कहा गया है तो थोड़ा सा आप हिदायत दीजिएगा थोड़ा धीर धीर आप इस चीज़ को सीखते रहिएगा ठीक है? after some time आपके पास काफी knowledge आ जाएगा लेकिन आप process wise सीखिए खेर तो हमें ये question देख के पता चलना चाहिए हमें यही तो निकालना है कि sine 2x मतब ऐसा कौन सा function है जिसका d by dx यह ऐसा कौन सा function है जिसका d by dx sine 2x आता है यह हमें जानना है और यही इसका क्या होगा? anti-derivative होगा अब आपको थोड़ा idea होना चाहिए थोड़ा सा आप याद करिए तो cos का differentiation क्या होता है? sine होता है minus plus अपना adjust होता रहेगा जो constant होंगे बाद में adjust होंगे लेकिन हमें इतना तो hit करना है चाहिए कि cos का derivative sine होता है तो हमें यह पता चल गया कि इसका anti-derivative cos में होगा तो हम consider करते हैं considering ठीक है considering d by dx of cos 2x तो बताइए क्या हो जाएगा cos का यहाँ chain rule लगेगा कि cos 2x का function है तो क्या हो जाएगा आपका minus sine 2x और d by dx of 2x ठीक है और d by dx अब 2x क्या हो जाएगा आपका minus sine 2x और d by dx 2x का हो जाएगा 2 इसका मतलब d by dx of cos 2x आप लिग दोगे minus sine 2x into 2 अब आपको तो सिर्फ पूछा गया था sine 2x किसका derivative है तो यह चीज आइसोलेट करिए इसको इधर ही रखिए अब बाकी constant हो या minus sine हो सारा चीज इस side में ले आएए आप इस side में ले आएएगे बस आपके वो constant हो यह ध्यान रखिएगा ठीक है तो d by dx of क्या हो जाएगा cost 2x और यह 2 नीचे आएगा तो upon 2 हो जाएगा इस minus sine को नीचे ले रहे हैं कहीं भी लिखे नीचे उपर कोई फरक नहीं परता है तो यह चीज आपके पास आ गई यह आगया आपका sine 2x तो यहां से आपने देखा जो यह question mark था कि यहां पर कौन सा function होगा तो मुझे अब पता चल चुका है ठीक है थोड़ी से हमारी जो memoria differentiation को हमने refresh किया तो हमें पता चल गया कि जो यहां पर होगा वो minus cos 2x upon 2 होगा अब यहीं से हम बोल देंगे इसका मतलब यह हुआ कि जो anti-derivative होगा sine 2x का जो हमसे question पूछा गया था कि sine 2x का anti-derivative क्या होगा तो हम क्या लिख देंगे minus cos 2x upon 2 ठीक है यह इसका answer हो गया यहां dx भी लिखते है ठीक है यह operator combine होके आता है इसी तरह से आता है dx लिखा होगा ठीक है तो अब यह तो आपका question complete हो गया अब आप सोचिएगा ठीक है आपके लिए question है आप comment करिएगा नीचे कि अगर आप जानना चाहते हो कि sine ax plus b का anti-derivative क्या होगा इसका हमने बता दिया आप इस question को करिएगा इसका anti-derivative क्या होगा यह आपको क्या करना है comment box में आपको comment करना है ठीक है